असलाम अलेकुम, रियक्टिविटी ओफ अलकीन, इस टोपिक को आज हम डिस्कस करेंगे, यह एक्जैमिनेशन पॉइंट ओफिश से देखा जिए तो बच्चे बहुत ज़्यदे इंपोर्टन शोर्ट कुश्चन है, यह पास्ट पेपर हैं काफी दफ़र शोर्ट कुश्चन अलकीन रियक्टिव कंपाउड क्यों हैं? सही है, तो कुश्चन इस तरी कहसे पूछा जाता है, यह अलकीन और हाइली रियक्टिव कंपाउड एक्स्प्लेइन विद रिजर्ग आपने इसको रिजर्ग के साथ एक्स्प्लेन करना है, सबसे पहरी बात आपको पता होना है बंदी किस तरह है देखो आपने यह सिंपल से स्ट्रक्चर पढ़िया होगे इस तरह की अलकीन में डबल बॉंड होता है और यहाँ पर मैं दो हाइडोजन बना देता हूँ यह हमारे पास सिंपलेस्ट अलकीन है अब इस चीज़ पर आपने फोकस करना है इसका मतलब क्या है देखो डबल बॉंड पता है किस सरह बनता है अब यहाँ पर एक नियुकलेस है यह कार्बन एटम इस कार्बन एटम को इस से रिप्रिजंट करता हूँ यहाँ पर एक नियुकलेस है इस कार्बन एटम को इस से रिप्रिजंट करता हूँ सही है तो डबल बॉंड है डबल बॉंड जब भी पाई जाए तो आपने एक चीज़ पढ़ी होगी एक बॉंड होता है सिक्मा बॉंड होता है और एक पाई होता है sigma bond बनता line wise overlap की वज़ा से आपका sigma bond बनेगा कुछ इस तरी के से इस तरह overlap करेंगे orbitals और हमारे पास sigma bond बन जाए यह क्या बन गए हमारे पास sigma bond अब इसके बाद जो second number पे आ जाता है वो है pi bond pi bond किस तरह बनता है parallel overlap की वज़ा से इस तरह यह कुछ इस तरह है same इस तरह हमारे पास nature से भी orbital इस तरह कुछ overlap करेंगे overlap करने के बाद आए हमारे पास क्या बन गए pi bond अब ना main जो चीज आपको concept थोड़ा बोट होना जाए वो है orbitals का यह जो चीज overlap कर रही है नहीं यह हमारे पास orbitals होते है अब orbitals वो जगह होती है जहाँ पर electron के मिलने के maximum chances होते है maximum कितना था 95% chance ही होता है कि आपके electrons यहाँ पर पाई जाएंगे यहाँ पर पाई जाएंगे सही है अब जोखो sigma bond तो दो nucleus यह nucleus है और nucleus को पर कौन से टार जाता है positive यह बात याद रखिए इस nucleus को पर कौन से टार जाता है positive अब जो sigma bond है इसके electron तो दो nucleus के बिल्कुल दरम्यान में पाई जाते है दो nucleus के बिल्कुल दरम्यान में पाई जाते है यह वाले electron किसी भी चीज़ के लिए easily available नहीं होगे यह किसी चीज़ को नहीं मिलेगे जबकि पाई बॉन की गर में बात करूँ तो पाई बॉन की जो electrons होते है एक यहां पर कुछ यहां पर यानि कि यह nuclear axis जो है न nuclear axis किसको कहते है यह एक ऐसी line हो जा रहे है जो दोनों nucleus को cross करते जाए इसको कहते है nuclear axis कह नाम देते है nuclear axis कहते है जो आपके यह वन एक्टोंस है यह nucleus से अवे पाई जाते है दूर पाई जाते है यह यहां पे यह यहां पे यह यहां पे और यह यहां पे जब कोई भी चीज अब देखो दो magnet ले लो दोनों magnet को जितने एक दूसरे के क्रीब रखोगे उतने ज़्यादे एक दूसरे को अट्राट करते है जैसे ही दोनों magnet को जितने दूसरे से दूर लेके जाओगे जिसे की force of attraction क्या हो जाएगी क्म हो जाएगी अब देखो nucleus के ओपर positive charge है electron के ओपर कौन से चारज होता है negative मतलब हर एक nucleus अपने electron को attack करके बैठा होता है अब जैसे ही से दूर जाएंगे तो nucleus की attraction electrons पर कम हो जाती है और यही बात आपने पढ़ी होगी जब attraction कम होती है तो यह वहला bond जो होगा pipe bond जो क्या होगा wicker bond होगा यह क्या होगा और जबके sigma bond जो होता है यह क्या होता है हमारे पास stronger क्योंकि यह दोनों nucleus के द्रम्यान पाई जाता है nucleus अच्छे तरीके से इंको attack करके रखा होता है अब देखो यह electron nucleus से दूर पाई जाते है away word use करता है away मतलब बतलब दूर सही है अब ऐसी चीज मसलां अगर किसी चीज को electron की जरूरत है यह बरी चीज positive charge leg ऐसी चीज जिसको electron की जरूरत है वो जैसे यह electron देखे के इसका सांद्सकाष Herman क्योंकि इसको बाहर असानी से electron मिल रहे है सही है जैसे electron देखे की इसके सांद्सकाष Herman जेगी इलेक्ट्रोफिलिक्स पिश्य भी कह सकते हैं, इलेक्ट्रोफाइल का मतलब लव, यह ऐसे चीज जो अलेक्ट्रोण को प्यार करें, लव करें, अब लव कौन से चीज होते हैं, और किसी चीज की तरफ अट्रेक्शन को भी कह सकते हो, ऐसे चीज जो अलेक्ट्रोण की तरफ होगी उसका हम क्या नाम दे रहे होते हैं इलेक्ट्रोन लवर और इलेक्ट्रोन फाइल भी जो कमिश्री के अंदर लब फिर इसमाल के रहे हैं यह बहुत ज़्यादे इंपोर्टन वर्ड यह आगे जाकर काफी जफ़ाई समाल मैंने करना है तो याद रखेंगे इलेक्ट्रो नुक्लियस की तरफ जाएगा सहिए वह यहाब मारा रिले अलेक्ट्रोफार बहुत जाएंपोर्टन की तरफ जाएगा से अब देखो ऐलेक्ट्रोफार के उपर इस बात आपने इयाद रहे हैं और यही बात हुद आपने ऊपर कूढ़ सा चार्ज रखेगा पाजिव बस लिख रहे हैं सबसे पहले बात करेंगे in alkane one sigma and one pi bond is present in alkane one sigma bond and one pi bond is present and one pi bond is present one sigma bond बनता है line wise overlap की वजह से sigma bond is formed by sigma bond is formed by line wise overlap line wise overlap की वजह से बन रहता है while जबकेाई बार्टीस फॉर्मड़ बाई-फॉर्मड बाई गवाइब माईज पाई बाई भाई बीज बाई-वर्लाप अब यह होता है किद्विस रहने न мы भाई जाती है कि अबब ट्र। नेज वब जाती है Electrons, of Pi bond, Pi bond की जो Electrons हैं, Bonds, Are Present, Pi bond की जो Electrons हैं, मौ मौझूद होते हैं, Present, Away from Nuclear Axis, Away from Nuclear Axis, Nuclear Axis, ये Nuclear Axis से बहुत दूर पाय जाते हैं, जिसकी वज़ए से Nucleus की Attraction के उपर काम होती हैं, and and the attraction of nucleus and the attraction of nucleus और जो nucleus की attraction होती है is less ये कम होती है on these electrons on these electrons in electrons पर in electrons पर nucleus की attraction क्या होगी कम होगी और इसी वज़े से हमारे पास ये जो electrons होते है किसी भी और इसी फ़ाइल के लिए easily available होते है say these electrons are easily available these electrons are easily available easily available available for Electrofile, Electrofile के जिसको और दोज़े इसी चीज़ जिसको और जारूर की जुरूरत हो उसके लिए यह electron असानी से available होंगे and more exposing बस इस तरह easily available and that's why and that's why alkenes are reactive compound इसी लिए हमारे पास alkenes क्या है reactive compound एक और यह word अगर इसमें adjust करना चाहते हैं तो उजिए लिख सकते हैं कि the pi electrons are more exposing exposing मदद यह बाहर ही पड़े होते हैं यह बादे दो electron जो है ना sigma bond के यह दो nucleus के दर्मियान में पड़े होएं जबकि यह दो nucleus से दूर पड़े होएं बाहर पड़े होएं सही है तो यह भी अगर लिखना चाहें इसके अंदर कहीं पर adjust करना चाहें तो आप adjust कर सकते हैं बना यह आपको question का answer मुकमल हो गया कि हमारे पास अलकीन के अंदर एक sigma bond होता है एक pipe bond होता है sigma bond line wise overlap वज़े से बनता है जबके pipe bond और parallel overlap की वज़े से बनने की वज़े से हमारे पास electron density nuclear axis से दूर होती है electron density nuclear axis से दूर होने की वज़ा से हमारे पास nucleus के attraction कम हो जाती है जिसके वज़ा से pipe bond wicker bond होता है और यह easily electron available होता है किसी भी electron profile के लिए वर इसलिए यह reactive compound है तो यहीं बच्चा मारे पास आज का lecture अल्ला आफिस